जय श्री कृष्णा दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस बार शारदीय नवरात्रि पर बहुत ही अद्भुत सहयोग बनने जा रहा है। शुक्ल और ब्रह्म योग होने से बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बनने जा रहा है और नौ भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिनको माता रानी का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है, उनको धन लाभ के साथ साथ संतान सुख के बहुत ही प्रबल योग बनने जा रहे हैं। अगर आप इस नवरात्रि पर माता रानी का सच्चे मन से पूजन करते हैं, एक वस्तु अगर माता रानी को अर्पित करते हैं और नित्य प्रति इस वस्तु को चढ़ाकर स्वयं भी ग्रहण करते हैं तो यकीन मानिए माता रानी का आपको आशीर्वाद अवश्य ही प्राप्त होगा, आपको मन वांछित संतान सुख की प्राप्ति होगी। दोस्तों, उन नौ भाग्यशाली राशियों की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस बार देखिए नवरात्रि सोमवार के दिन से प्रारंभ हो रही है, जो बहुत ही शुभ माना जाता है क्योंकि सोमवार का दिन भगवान शंकर का माना जाता है और नवरात्रि के इन नौ दिनों में माँ भगवती के नौ रूपों की पूजा की जाती है। तो आप भगवान शंकर और माता पार्वती का पूजन तो अवश्य करें और प्रतिदिन माता रानी को एक लाल या फिर पीला पुष्प अवश्य ही चढ़ाएं और उन्हें केले का भोग या पंचमेवे का भोग अवश्य लगाएं। और प्रतिदिन अगर आप किसी कन्या का पूजन कर सकते हैं तो अवश्य करें और उस कन्या को भी आपको एक वस्तु का भोग अवश्य लगाना है। आप चाहे पंचमेवा दे सकते हैं या केले का मतलब प्रसाद दे सकते हैं और खुद भी उस प्रसाद में से नित्य प्रति अगर ग्रहण करते हैं तो यकीन मानिए माता रानी की आपके ऊपर कृपा अवश्य ही होगी और आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति भी अवश्य होगी। दोस्तों, इस बार नवरात्रि पर ऐसे दुर्लभ योग बन रहे हैं। अगर इस योग में अगर आप छोटा सा उपाय भी कर लेते हैं तो यकीन मानिए वो कभी भी निष्फल नहीं होगा और आपकी इच्छा बहुत ही शीघ्र पूरी होगी। साथ ही दोस्तों, नौ भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिनको बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। इन भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली जो राशि है मेष, वृष, मिथुन, सिंह, कन्या, तुला, मकर, कुंभ और मीन। ये नौ भाग्यशाली राशियां ऐसी हैं जिन पर माता रानी की कृपा अवश्य हो रही है। साथ ही आप इन दिनों में माता रानी का पूजन सच्चे मन से अवश्य करें और माँ दुर्गा के किसी भी मंत्र का जाप करें, उनके आगे धूप दीप जलाकर अवश्य ही उस मंत्र का जाप करें तो निश्चित ही आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगर आप संतान की या पुत्र की इच्छा रखते हैं तो संतान गोपाल मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, नवरात्रि में किए जाने वाले उपायों की हमने वीडियो अपने चैनल में डाल रखी है, उनको भी आप अवश्य देखें और उपायों को करें, निश्चित ही आपको संतान सुख के प्रबल योग बनेंगे। क्योंकि दोस्तों, ये नौ भाग्यशाली राशियों को नवरात्रि के दिनों से लेकर पूरे दिसंबर तक बहुत ही श्रेष्ठ और दुर्लभ योग बने हुए हैं। अगर आप माता रानी का पूजन करेंगे और उपाय करेंगे तो निश्चित ही आपको मन वांछित संतान सुख के योग बनेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।